जे नेचे जे नेचे तारा तुमी जानो भोजे एरबाजी वारे बंगला में आगे बहुत लिए थे जे तुमें जे भावे डाके ताते तुई ओमाई राजी पर मा तुई तो एकी माँ तू तो एक ही माँ तू तो एक ही है माँ अच्छा बंगल में एक बहुत बड़े पुझारी थे काली के जिनका नाम धक करता जी बहुत बड़े उच्च कोटी के पुजारी थे खालिमान लेकिन करता जी जिस राजा के घर में नोकरी करते थे ओर राजा स्री वश्णव था अब स्री वश्णव तो सभेट तिलग लगाते हैं और उनका कहना था कि मेरे यहां वही नोकरी करे जो वश्णव है पर करता जी उनके घर में नोकरी करते थे क्योंकि करता जी को कृष्ण में और काली में कोई भरक नजर नहीं आता था बड़े उचे पदबे थे करता जी पर एक दिन चुगल्ची लोगों ने संत्री मंत्रियों ने कहा राजा साब ये करता जी तो काली मा के उपासक है और आपने कह रहा का मेरे घर में वही नोकरी करे जो वहिश्णव है राजा ने कहा नहीं कहा हाँ और एक रात के ग्यारा बज़े का समय था राजा मंत्रियों के साथ घर चला गया करता जी दरवाजा खट खटाया माउसका दिंता करता जी काली मा की पूझा कर रहे थे दरवाजा खट कडाया खोलो अब तो करता जी घबरा गए कि आस तो मैं कहता रहा क्योंकि मेरे तो काली में और कृष्ण में कोई परक नहीं तो ये लोग बड़ी हसी उड़ाएंगे मेरे तो उन्होंने एक बार काली मां की तरफ देखा मां ए मां तुई जानो भोजे रवाजी मां अब तुई जान क्या करना है और साथ दरवाजा खुला क्या हुआ जो ये दरवाजा खुला काली की मुर्ती गायब हो गई मां क्रिश्ण मंसी बजा देख रहे कलकत्य में आज भी इस नगर का नाम है क्रिश्ण नगर क्या नगर है काली क्या बन गई क्रिश्ण बन गई ब्रह्मा और सक्ति दो नहीं होती है साथ, सीविशिवा दो नहीं है, राधा कृष्ण दो नहीं है, इस सप्ता को आप क्यों टूगराना चाहते हैं, जो कहता रादा club मानना वा क्रिष्ण को मान्दा हो क्रिष्ण को मानंदा उं ऐ मुरुइश is गोरतेज के बीणा श्याम टेज और ही ओर स्थे विन में गोरतेज की पुझा करने वाला ब्रमnat्याः कालीड एस काली रहे तुकाना मल जा, रख मेरा मान काली रहे तुकाना बन जा, रख मेरा मान काली कृष्णा, काली कृष्णा एकार हाथ उढ़ाई, मंदाल के धुनाई काली कृष्णा, काली कृष्णा, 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 वासेयुद में जाते हुए भॉमavors माधरगा की प्रात्ना की पापकाली न रशह्ण दिया आज भी कभी आप दिली जाऊ ना तो तलग जी के मंदिल में जागे आए अ पन्स या न। पैराही किसा आए किके मूर्थी अधूस की मोटर जोंक कर पादो है कि अन्म मकली जए माप काली काली पाले पाले ही कृषिसना जजी कि सिना जय कृषिसना जयो कि सिना 2020 है यह भे भात छोड़ दीजिया राध है करश्न है करश्नई तो मा के सरी से काली प्रगट हुई और काली ने प्रगट होकरके और सिव का हाथ पकड़ा और सिव के साथ फिर तीनों देवता विमान पर वेठे और अपने अपने लोग में भगवान ब्रह्मा सरश्च्दी को लेकर विश्न Bom-मालक्ष्वी को लेकर और महागवरी महाकाली को लेकर सिव जी कैलास पर आये इस तरह देवी भागवत के अनुसार भुनिश्वणी देवी ने तीनो देवताओं को तीन रूप प्रदाद के बोले जगदंबे मात की जहू प्रेजनो याद रखियेगा देवी भागवत के सब्द को पांच हजार बरस बीट जाएंगे कल जुके क्या पांच हजार बरस बीट जाएंगे तो गंगा यमुना आदी रह जाएंगे दस हजार बरस बीट जाएंगे कल जुके तो जमुना जी गायव हो जाएंगे आपका सोभाग यह है कि आज आप ब्रिंदावन में जोना मया का थोड़ा दर्शन कर पाते है देव भागत में लिखा है दस हजार बरस बाद में गोमाता भी गाय भुजएगी जोना भी गाय भुजएगी गर राज गुबरदन भी गाय भुजएगा हम लोग का सोभाग यह है कि आज हम ब्रिंदावन धाम का दर्शन करते हैं घराज गुबरदन का दर्शन करते हैं अब देखिए हम 50 साल पहले वहां पढ़ते थे प्रशाद जी वहां पे बड़े पंडी जी तो वहां पंबी कभी छपा के जाते दर्शन करते हैं तो वहां का गिराज कितना बड़ा थर आज 50 साल के बाद का गिराज वह 50 साल पहले का वरस वह बिहारी जी के मंदिर से उतर दी जमुना का नाना हाथ तो ढ़ाई को सागे चले गए आप लोग भाइदा उठाईए हमारा कितना सोवग ये है यदि हम साथ हजार वरस पहले होते दुनिया में पहदा तो हमें को स्रीम भगवत गीता सुनने को नहीं मिलती हाँ यदि Eighthsus साल वरस पहले भी होते तो राम चरीत मानस पढ़ने को उन को नहीं मिलता है पांसो साल पहले दुलसिदास जी ने रामचरित्रमानस लिखा, हम लोग का स्वभाग यह है कि हम रामचरित्रमानस के जुग में जन्वे हैं, श्रीमत भगवत गीता के जुग में जन्वे हैं, अब गर्ब करना ची इन चीजों के उपर, गनगोर कल जुगा जाएगा, गो माता गाय भुझाएगी, कई लोग कहते हैं, गो सेवा करते हैं, महाँ जूठे लोग हैं वो लोग, गाय की कृपा है, कि आपसे सेवा करवा लेती है, गाय की सेवा करने वाला, तो किवल गुविंद है, जो कहते हैं ने गाय को दान देते हैं गाय को क्या दान दोगे आप तो नहीं कोई गोमाता जो सेव लक्षमी है उसे क्या लक्षमी दोगे यार ये तो इस तोर तुमारे को देख रहा है कि तुमको दान दिया, दोलत दिया, स्थरीर दिया तुम सिवा करते होगा नहीं करते हो गो माता की इस्वर तुम्हें देख रहा है सब लोगों ने गो माता को आज बिखारिन बना का छोड़ दिया है गो दान दो, गो सेवा दो, गो सेवा दो, गो सेवा दो बिखारी मत बनाओ मागो यह मा है, हवान तुम्हें देख रहा है, इस्वर ने तुम्हें दिया, वही छिन लेगा, अपने अपने गाउं में घुसाला बनाएए, गाउं की सिवा कीजिए, अपने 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 गाउं से सिवा कीजिए, आप अपने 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 गाउं को समाल लीजिजिए आप, गोमाता को हम कौन रूटी डाल सकते हैं, गोमाता की कृपा है कि हमसे कथा करवाती है, गरतम कराती है, और जब चाहते हैं, जो रूप भर्वान का दर्शन कराती है, जिनको पता नहीं ना मुर्खों को, उनको समंदर देखने जाते हैं, और जिसको पता है, उसने गाय की आँ आख में समंद्रों का दर्शन होता है, गाय के आख में जो समंद्र कभी देख लीजिए गाप, कही नहीं है ब्रमान में, वो संती जो गाय के आख में और भुर्सत होता अब ना, तो देवी भागवत कहती है, दस अजार वर्स भीतेंगे, ब्रंदावन चला जाएगा, जुमना, गंगा जीवी चली जाएगी, जुमना जीवी चली जाएगी, केवल इस दुनिया में एक ही रह जाएगी, मा दुर्गा, कोन रह जाएगी, क्यों, चाहिए बच्चा ओडी हो, चाहिए दुखी हो, चाहिए बिमार हो, चाहिए कोई बिमारी पड़ी हो, मा कभी उसे छोड़ करके नहीं जाती है, केवल दुर्गा भगवती ही रह जाएगी, या जीवन को सुन्दर बताओ, मैया को दिल में बसा कर तो देखो, मैया को दिल में बसा कर तो देखो मैया को दिल में बसा कर तो देखो दुनिया से दिल को हटा के तो देखो दुनिया से मन को हटा के तो देखो बड़ी ही दयालू है माशेरा माली एक बड़ी ही दयालू है माशेरा माली एक बार चर्णों आकर तो देखो एक बार चर्णों आकर तो देखो शेरा वाली है भाकित्रों की दिल का सदा लुकाती है के पाके धंदा मा की महिमा चारों तरब है ज्वाला मया का दृष्ण कभी हमाचल जाना का काम पड़े ज्वाला जी का दृष्ण करना एक बार अकबद बास सभी ज्वाला जी का दृष्ण करने गया था उससे पता चला कि ज्वाला जी के पास एक नादान गाम है और वहाँ एक भक्त रहता है धानु भगत जो मा को प्रगट कर चुका है मा को प्रगट कर चुका है अगवर ने धानु को बुलाया क्या तुम मानता है मा सही है तो मैं मानता हो मा सही है तो अगवर ने उसी समय तलवार से घोड़े का सिर काट दिया इसको जोड़ के वह था और धानू भक्ते कैसा हुआ जिसने गोड़े का सिर्वापिश जोड़ करके दिखा दिया यह ले अगबर ने का यदि तु जोड़ देगा तो सवामन सोने का छत्र अपने कंदे पर ले जाके माँ को पहाड़ी पर चड़ाओंगा एदू तो जोड़ दिया तो अगबर चड़ाने को जाना पड़ा उसको लेकिन चड़ाने जब गया तो अभिमान आ गया कि हिंदू नहीं चड़ा पाए और मैं एक मुसंमानों के चड़ा रहा हूं उच्छतर आज भी लगाए लेकिन ने तो सोने का रहा ने चांदी का रहा पत्थर का रहा अभिमान के कारण पता नहीं क्या बन गया ख़दम हो गया लगाए किस धातु का बना अज तक पिछ बना जिसके नाम से संबस्तर चलती है आप सुब़ पुजा कराएं भारत में जन में तो संकल्ब करना पड़ता है विक्रम संबस्व सरहे विक्रम संबस्तोअ था प्याजर साग्तर 704,שהथर यह जो चली है न कई लोग कहते हैं उन्या साल आने में उन्रुजों आगे हैं लोग कहते हैं अंГ्रिज हम से बहुत आगे हैं क्या खाक आगे हैं अंग्रिजोंिंगे कितना चल रहा है 2,000 अनुर्ग झाल रह और हिंदुंक गितना चल रहा है अंग्रिजों। ना चल रहा है 2, poster tal यार पेचहतार बताईए आप वो आगे हैं कि हम आगे है इस धेश का दुर्भाग्य रहा समय अपना अपना काम करता साब एक अंगरेजों का समय था कहते दिए उनके राज्य में कभी सूरज नहीं डूबता था जहां सुरज डूबे वहां भी उनका राज्य यहां भी इनका राज्य पूरी दुनिया का सोना हीरा मोती साब इक अठे करके अपने घरों में भर लिया उन लोगोंने सब कुछ डाल करके अपना घर भर लिया लेकिन आप ध्यांतीजे साब एक समय था आज खतों पहुँआ है किसे ने चामर बुराया जो ते तेरी जलती रहे जोतावाली जोते तेरी जलती रहे जोतावाली जोते तेरी जलती रहे जोतावाली जोते तेरी जलती रहे जोतावाली जोती तेरी जलती रहे हालो भगत मैया तेरा जस्य गावे बेडा पार लगाया वो ते तेरी जली ती रहे जली रहे जो का वाली वो तेरी जली ती जली ती रहे जैमा अम्बे जैमा जग जंबे जैमा जग जंबे जलती रहे मेरा वाली जो होते तेरी जलती रहे जलती रहे महरावाली जो होते तेरी जलती रहे अब आपने क्या-क्या सुना एक बार मंत्र फिर से गाईए कोसले सुन्डबस्त्रेष्टे सुरियवंस समुद्ववः उस्वपुत्रो महाते जहा धुरुबसंदी ते विस्मृता पहले समय में अयुद्या के राजा थे धुरुवसंदी धुरुवसंदी राम के पुरुवज राजा थे और बड़े ही युग्यमान थे धर्मात्मा धर्मात्मा थे सत्यसंदस्यह सत्यसंद में और वरनास्त्रम ही ते रता उनके राज्य में ब्राम्मान वैस्यक्षत्री सब अपने अपने वरन में स्थित थे अयुद्यायाम समर्ध्यायाम राज्यम चक्रहे सोच ब्रताहा राजा ध्रोसंदी का राज्य जो था अयुद्या में था दुनिया में जो राजा के अंदर गुण होने चे ये महराज में सब थे और महराज के दो पत्नियां थे एक का नाम था मनोरमा और एक का नाम था लेलावती मनोरमा के पिता का नाम था वीरशेन और लीलावती के पिता का नाम था युदाजित महराज का राज्य बहुत बढ़िया चलता था समय आया महराज की बढ़िया रानी मनोर्मा के गरव से सुदर्शन नाम का बेटा पैदा हुआ और दूसरी रानी लिलावती के गरव से जुधाजित नाम का लड़का पैदा हुआ युदाजित और सुदर्शन, दो बेटे थे राजा लिए, राजा दुरूसन दी बहुती आनंद थे, मनोरमा धर्मपत्नी, सुरूपा तिविचक्षना, लीलावती दितिया चे सापी रूप गुणान विता, राजा का रज्य बड़ा सुंदर था, परजा को बहुत अच्छ पात कर रहे थे, तो राजा का कर्तब भी रहता है, जंगली जानोरों को भी दंड दे, अब जो सिंग कुरूर हो जाता है, जवरजस्ती 10-20 जानोरों को रुज मार दे, तो राजा दुरूसन दी को बता चला, तो जंगल में सिकार खिलने के लिए गए, और जा करके दुष् संधी मारे गए, संत्रियों ने, मंत्रियों ने, सेनिकों ने, विरसिंगनी को भी मार दी, लेकिन जब ये समाचार अयुद्या के अंदर आया, आप तो अयुद्या में बड़ा सोक हो गया, बड़ा दुख हो गया, सब लिखा गया, इतना बड़ा राजा, इस तरह से जंग के अंदर शिकार खेलने गया मारा गया राजा का मरना सुनकर के मनोरमा के पिता वीर सेन और जुधाजित जो लिलावती के पिता थे वो सोक मनाने के लिए आये गाउ में तक तो ठीक दा लेकिन जब आया कि ये गद्धि वर्गोन बिढ़े तो राजा वीर सेन ने का मेरी की और इसके बड़ा लेड़का है सुदर्शन तो सुदर्शन को गद्धी पर बेठाना चाहिए और इस पर से बंगाल का हो राजा बोला तो युधाजित जो इंदर का राजा था उसने कहा नए मेरी बेटी का बेटा गद्धी पर बेठेगा और एक गादियों का जमिला त बेठाओं गिरे गाई पर रोज गिराए वो बेठेगाई सिमरोने की क्या बात है बडा गजब जूड़े है लोग किसी भी पार्टी सेग आजमी जुड़ गया वो कहीं जीत रहा है कहीं हार रहा है और रो रह है रोग रह रहे है इतना समंध हो गया अधमी का सूचों एब ह् पर युधाजित जधा ताकत वर्था बास् बड़ा ताकत वर्था उसने का मैं मेरे दोहित्र जुधाजित को गद्धी पर बिठाओं गा जो करना कर लो वीर सेन न का तो सावधान पिर क्या था मेदान में धोनों की सेना इकठी हो गए धमा शान युद्ध हुआ अब युद्ध का बनणने करते हुए युद्ध के अंदर राजा बड़ी रानी का जो पिता वीर सेन तो हो मारा गया ये धर एक दिवल नाम का मंत्री था उसने देखा कि राजा तो गिर सेन मारा गया तो वह दोड़ करके मनोरमा रानी के पास महलों में आया कि रानी जितनी जल्दी हो अपने बेटे सुधर्शन को ले करके तो भाग जा क्योंकि वो आएगा जिसने तेरे पिता को मारा है वो इसको भी जिन्दा नी छोड़ेगा क्योंकि गद्धी का यदिकार पात चाता है तो जितनी जल्दी है भाग जा उसने गा मैं क्या करूँ का क्या करूँ मैं करूँ का समय नहीं है जो सोना चांदी हीरा मोती है तेरे बासले और मैं रत जोद देता हूँ एक सोने का बड़ा रत था कोई कह दे तो कहना मेरे पिता मर गए है मैं तो मेदान में रोने के लिए जा रहा है दिल वल मंत्री ने रानी को बेटे के साथ बिठा दिया और जंगल में भगा दिया इदार राजा युदाजित आया सत्रुचित आया और अपने दोहित्र युदाजित को ले करके मनोर्मा को सारे ढूंड मारा लेकिन मनोर्मा नहीं मिली और नै सुदरसन मिला उसने का सेन को पता लगाओ कहां गए जिन्दा नहीं छोड़ना है क्योंकि ये नासूर बन करके कभीन कभी ही मेरे गद्धी पर आएगा ये गादियों का जगड़ा क्या है हम लोग पढ़ते जिना तो हमारे भोज प्रबंद नाम का गरंथ चलता था हमारे भोज प्रबंद राजा भोज जो था ना जन्मा तो पिता मर गए थे राजा भोज के उनके चाचा था जिसका नम दा मंजुल अब भोज जब दस साल का हुआ तो चाचा मंजुल के पेट में पाप आ गया कि इसको मार के गद्धी अपने ले ले निचे है यह गादी ऐसा उसने कसाईयों को बुलाया कि जंगल में ले जा हमार डाला इसको नटका भोज भोज को ले करके गए और कहा इसकी आंख लाके दे दे ना जिससे मैं पहचान जाओं कि तुमने मार दिया अब भोज को ले ग सुना सुन्दर था कि उनको दया गए उनोंने कहा भोज हम तुमें जिन्दा छोड़ सकते हैं लेकिन कभी भूल करके राज्य में मता आना नहीं तो यह तुमको हमको भोज ने का रुको एक स्लोग लिग के देता हूँ अमारे चाचा जी को देते ना जिद्वान ता भोज ने एक स्लोग लिखा मांधाताक्व गतत्रिलोक भिजही राजाक्व सत्यब्रतो देवानाम नुह देवानाम रिपती गतक्वनहस शश्यास्त्रवान केशवा मांधाता राजा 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 रा को लेकिन जब स्लोग पड़ा मंजुल ने बहुत रोया एक स्लोग ने उसका जीवन परिवर्टों कर दिया पचाड खाखा करके गिरा रोने लगा पागल हो गया एक महीने पानी नहीं पिया हद हो गए दिन खा रहा हुजा तब बदिकों ने कहा कि भोज जिंड़ा है भोज राजा है तो राजा ने जाकर के भूज को गत्यपर विठाया यही होता है साथ बक्तमाल में लिखा है सुनीती और सुरुची धुरू की कथाब सुन्दे ना सुरुची ने कितनी बार दूद में जहर मिला है कि धुरू मर जाये तो अच्छा कितनी बार पत्थर से फिंगा कि मर जाये तो अच्छा लेकिन सुनीती का बंस नहीं चला भागत में उसका बेटा उत्तम मर गया और सुनी थी का बन से चला उसके बेटा धुआ आज भी आकास में देता है आप देखिए जरा कथाओ नारेण राजा की वह रानी जंगल में भागी इधर सत्रो जितने सेना ली और सेना लेकर के इधर जंगल में रानी लड़के को लेकर जा रहे थी सो क्या हुआ जंगली निशाद मिल गए और निशादों ने रानी का रत लूट लिया गहना लूट लिया क्योंकि समय खराब था आज राज चूटा पती गया और रत भी गया और सोना हिरा भी गया लेकिन बच्चा छोटा था ये जानकर के जंगल के निशादों ने उसको छोड़ दिया अब रानी भटक रही है जंगल के अंदर युदा जिस सेना लेकर के पीछे से आ रहा मारने के लिए अंत में रानी भरद्वाज रिशी के आस्रम में पहुच रहे है इलावाद के पास आयुद्या से और जाकर भरद्वाज रिशी की स्रण ले ली महाराज मैं सरणा का तू मेरा बच्चा छोटा है इसको बचाए जाए आत्माने का निर्वे हो इशी का आश्यों है इदर युदा उसने सत्रुजित ने युदा जितके साथ मिल करके सारा का सारा अस्रम घेर लिया सारा अस्रम घेर लिया बरद्वाज रिशी को पत्र बेजा रानी और लड़के को हमारे सुभूर्द करो नहीं तो मरने की तैयारी करो बर्दवाज रिशी ने समाचार भेजा, हमारा एक साप ही बहुत है तुमारे लिए चले जाओ, शरणागत की रक्षा करना मेरा काम है तुम ब्रह्मनों का तेज नहीं जानते हो, वसिष्ट ब्रह्मन थे और विश्वावित्र छत्री थे विश्वामित्र ने वसिष्ट जी पर सारे आगनेयास्त्र, वाइब्यास्त्र, ब्रह्मास्त्र सब छोड़े और वसिष्ट जी ने केवल एक तिन का उठाया था, कुसा का जोल ब्रह्मन, तो ये कुसा का तिन का सारे अस्त्र सस्त्रों को वापिस इस स्वामित्र का ब्रह्मा अस्त्रागनिया सब तुट गए किस के आगे एक कुसा के आगे तब इस स्वामित्र ने कहा तोड़ दिया धनुस को दिक्कार है छट्री की ताकत को मैं भी ब्रह्मन बनोगा देख वलम छट्री वलम ब्रम्मतेजो वलो बलाब ब्रामन की जो तागत है जाब किसके अंदर होगी सारे देवता मंत्रों के आधी ने और मंत्र ब्रामन के पास होते है मंत्री ने का महराज आप गल्त भिड़ गयों भरत्वाजी से आपके पास भले ही लाखों से नहीं कर लेकिन वापिस चलिए अरे कभी न कभी तो लड़का बड़ा होगा बाहर आएगा मर लेंगे आज ही क्या लड़ाई की दरकार है राजा कोई भी बात जर गई कि जमिला करना वापिस आ ले अब देखो कथा क्लिम सब्द की है हुआ क्या लड़का भरद्वाज रिशी के सुन्दर बहुत था भरद्वाजी के पास बेड़ता उड़ता एक दिन वो दिलवल नाम का जो मंतरी था रानी से छुपके से मिलने आया उसी ने भगाया था रानी को प्राण बचा दे वो आया और उसने लड़के को देखा तो लड़के को देख करके दिलवल वो मंतरी था दिलवल आया तो उसने का क्लिव कही का क्लिव कहते कमजूर व्यक्ति को कृष्ण ने का ना कलेव्यमास मगमापार्थ तो यह बच्चे जो होते हैं बड़े आदती होते हैं से निकला कलेव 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 जाह मंत्री को देगा कलेव कलेव भरद्वाज लिप सी कह कान में आवाज पड़ी जड़के गोभुला ही दरा कलेक्र का खाशत उसने का ऐसी मंघ्री जी जै व Wikipedia यह एक टो THERE कि देख एक दो सदगुरू मंतर देता है एक स्वते मिल जाता है और सपना में मंदर मिलता है कर लोगों की इच्छा ओतती मंदर बाये मंदरौं है को या कान में व्याद को या व्या गड़ सुन जाता है बैठा, जाप कर इसका, शीर पर हाथ रखा, और भर दौाज जी ने मंधरडी दिया कलिंग, कलिंग, कलिंग अब वो लड़का शुवज से साम तक बेठा, कलिंग, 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 गुरुदेव ने कृपा की बिटा जप कर, जप कर स्वां स्वां समय जप कर और गड़का कलिं, कलिं, कलिं याद करने लगा और देखो तो तले वच्चों की माँ बाद से माँ बहुत खुष होने मँड़े लोगों का दिमाग खराब होता न वो लोग कहते हैं दुर्गा सब्तसदी का पाठ नहीं करना चीए गल्ती हो जाएगी तो मा गुस्सा हो जाएगी मुर्खों की हद है अरे पागलो जिद्रा तोतला बहुता है उतनी माँ खुस्वती अपने बच्चों से तो पाठ करो, सचंडी करो, यग्य करो मेरे माँ को प्रशन करने के लिए करो पूर्य चय मंत्र भुटा पढ़ा करो, कोई दिखत नहीं कि महाने लगाते हो बाना मत लगाओ लड़का क्लीव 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 कर रहा था और एक दिन की बात है अरात्री का समय था रड़का कलिव कलिव कर रहा था और उसी समय प्रकास हुआ लाल चुनडी, लाल चुड़ा और लाल सर और वस्त्र पेने माग का प्राकटे हो गया सुदरसन के सिर पर हाथ रखा बेटा जा विजयी भाव तु राजा बनेगा सुदरसन रोने लगा मा मैं राजा हम मा बेटे तो इंग्रीशी के घर में टुकडे खा करके पल रहे मां मैं राजा मा ने का चिंता मत कर तू राजा बनेगा तेरा विबाहर कासी नरेश की कन्या ससिकला के साथ में होगा और चिंता मत कर आज से मैंने तुझे पुत्र कह दिया है जब याद करेगा तेरी रक्षा के लिए मां भगवती खड़ी रहे जा अब बताएए क्या मिला याद रखिए चाला का आदमी से भगवान भी डरे कोई बेचके ने खाजे पर भोले भक्तों की भगवान बस में हो जाते है चरणा का मैया थारे बन के पुजारी चरणा का मैया थारे बन के पुजारी मन में परसावा शुरते खार पोड़ो में परसावा शुरते खार वो भईया भणे के गुजारी चैना का मैं या भई एन के गुजारी लाल लाल चूडो मा को चूनड लाल दाल है मैया ने आज पुखा रहे थारा लाल है मैया ने आज पुखा रहे थारा लाल है मैया प्यारी मैया प्यारी बैया बन के बुखा रहे थारी ने आज पुखा रहे थारा लाल है मैया प्यारी मैया प्यारी मैया प्यारी ने आज पुखा रहे थारा लाल है मैया प्यारी मैया प्यारी मैया प्यारी ने आज पुखा रहे थारा लाल है चरना का मैया थारे तण के बोजारे चरना का थारे मैया थारे तण के बोजारे ओले जर्दंबे मात की यहू सांती बनाया रखे कोई आवाज नहीं करे बहुत बढ़िया कथा चल रही समय सांती से बढ़िये आनन लिजे चीज का इनको देना धीरे धीरे दे कोई दिकत नहीं आईए तो मा भगवती ने दर्शन दिया सुदर्शन को अब सुदर्शन का चेरे का तेजी बदल गया जो भरद्वाज रिशी के सामने गया तो गुरुदेव ने का बेटा क्या बात है आज तो तेरे चेरे का उसने का गुरुदेव और रात में भाव भगवती ने आकर मुझे दर्शन दिया कि तू राजा मने दो मा ने कहा बेटा धन्य हो गए हम तो गुरुदेव ने कहा बेटा तुम्हारा काम हो गए आईए मा जब किसी को बजाना चाहे तो क्यों न बसे कासी राजा की वेटी थी सशिकला उसको सफना आया कि जंगल में भरद्वाज रिशी के आस्त्रम में रहने वाले शुदरसन के साथ में तेरा विवा होगा राजा कासी नर्यस ने बहुत बड़ा सुएंबर बुलाया है दूर दूर देश के राजा कासी नरेश की यहां पर सुएमबर में आने वाले हैं और सत्रु जित भी अपने दोहित्र युधा जित को लेकर आया उसे पता दा सुधर्शन वा आएगा और उसको मारेंगा वो भी आया सजीकला को रात्र में सबना हुआ वो अपने पिताजी के पास प्रणाम किया पिताजी यह सुएमबर मत कीजी क्यों? क्योंकि सुएमबर में माला लेकर जाओंगी हजारो राजाओं की मेरे पर नजर पड़े ठीक नहीं है क्योंकि माँ भगती ने दृशन देकर मुझे बता दिया है कि भरद्वाज आश्रम में रहने वाला बेटी यह क्या बात कर रहे है तू? मैंने राजा माराजाओं को भुला लिया है कि यह सुएमबर नहीं करूंगा तो भेंकर युद्ध हो जागा बेटी पर पिताजी मैं जाओं कैसे? मैंने तो सुपने के माध्याओं से जुदर्शन को पा लिया है इतने राजा माराजा कौन सी नजर से मुझे देखेंगे? कई लोग कहते हम ठीक हैं तो जमाना ठीक है हम ठीक है तो इस बात पर जड़ा विचार कीजिए एक सेड़ जी ने गाड़ी ली एक सेड़ जी ने बहुत बढ़िया गाड़ी खरी दी तो इंसुरेंस कंपनी वालों ने का इंसुरेंस करा लो तो सेड़ जी ने का हमारा ड्राइवर बहुत बढ़िया है हमारा ड्राइवर बहुत बढ़िया हमको इंसुरेंस कराने के दरकार नहीं तो company वालों ने कहा तुमारा driver तो अच्छा है लेकिन सामने वाला driver अच्छा हो जरूरी है कहा बोलो भाई इसलिए insurance करा लो इसी तरह आपका मन पवित्र हे आपका मन पावन है जरूरी नहीं है सामने देखने वाले का भी मन पावन हो पवित्र इसलिए हमें सदाचार में सदविचार में सद सेवि में ही रहना चाहिए दूसरे का मन कैसा है हम सही तो दूसरे अब सही ऐसा नहीं होता है बेटी ने बास कही लेकिन कासी नरेश ने स्वेंबर बुलाया इधर सजीकला घूमने के लिए बगीचे में गई एक ब्राम्मन आया कहां से आ रहे हो का भरद्वाज आस्रम से का क्या देखकर आया का मां सुदर्शन नाम का राज कुमार इतना सुंदर है इतना सुंदर है जिसका मैं वर्णन नहीं कर सकता है सजिकला ने मनी मन सुदर्शन को अपना पती बना लिया मा की आदेश था उदर और इधर सुदर्शन भी विवा करने के लिए भरद्वाज रिशी ने का बेटा जा कासी जा और जा करके कासी राज की कन्या सजिकला मा ने आदेश दिया विवा कर तो जब जाने के लिए तैयार हुआ तो देखो जब अच्छा दिन आ जाता है तो सब लोग अच्छे बन जाते हैं जंगल के निशाद आए और सुदरसन के रूप को देख करके द्रवित हो गए और जो रत उसका सोने का छीना था जो गैने चीने थे वापिस देखर गें चीने देखो अच्छे दिन यह होते हैं कोई चीज आदे भगवदी मा की क्रिपा से धनो सुर्मान मिल गया लेकिन जब जाने लगा तो मा बोली नहीं बेटा तेरे को अकेले नहीं जाने दोंगी अरे मा तू कहा जाएगी अरे बेटा वहाँ पर सत्रू जीत आएगा युदा जीत आएगा भेंगर युद्ध होंगे नहीं मैं तो तेरे साथी चलोंगी अरे नहीं मा तो मा ने कहा बेटा अच्छा मैं तुझे कवच पाट करके देती हूँ आप लोग आज जोड़िए भगवान करें आपके वच्चों को भी एक कवच रक्षा करें जा बेटा तेरी सदा भगवती रक्षा करती रहे अक्रतस्तिंबिका पातू पारवती पातु व्रिष्टत अंबिका आगे से पारोती पीचे से अपरना पारस्वयोपातू सिवा सर्वत्र साम्परदम अपरना दाएबाय से सिवा सब जगए वारा ही विसमे दुरगे दुरगा दुरगे सुकर्शतित कालिका कलह घोरे पातु दाम परमेश्वरी मंडपे जमातंकी तता स्वम्या स्वेंबरे भवानी भूपमध्धेतू पातु आभवमोचनी गिरिजागिरि दुरगेसू चामुंडा चत्वरे सुझे कामका कानने स्वस्तू रक्षाम गुर्वन सनातनी दिवादे वैष्णवी सत्ती रवार्तायाम रभुत्तमह भेरे वीच रणी शुम्या शत्रु नाम बै समागते सरवदा सरवदे सेसू पातु दाम भुनेश्वरी ही महा माया जगत्धात्री सचिदानन्द रूपिनी सचिदान थूपिनी महा माया जा बिटा भुनेश्वरी सदा चोईस भंटा तेटी रक्षा करे बच्चों को राम रक्षास तो तर याद करा दो ओ सके दुर्गा का बच्ची याद करा दो क्योंकि ये रक्षा का बहुत सही उपाय है प्रेजनों उसके वाद सुदर्शन अरत पर बेठा और बेठ करके स्वेंबर में गया और स्वेंबर में जा करके और जो सपने में राजकमार देगा था उसको देख करके ससीकला ने माला पहना दी शुदर हिसन के साथ में ससीकला कासी नरेश की कन्या का विवा होना निश्चित हो गया माला उसने पहना दी पर ये देख करके सत्रू जित जो सुरू का दुस्मन्दा वो राजा महराजाओं से का हमारा अपमान करने के लिए कासी नरेश ने भुला है इसके साथ तो विवा पहले से नीशी था इसलिए लेने जाए जुद्ध किया जाए अब सारे दुष्टों को अपने आधिन कर लिया उसने और कासी नरेश को ललकारा युद्ध किया जाए अब कासी नरेश के बाद थोड़ी सी सेना तिर युद्धाजित के पास कितनी लाखों सेना युद्ध करो या सुदरसन को हमारे सुबुर्द करो महल के अंदर विवा हुआ राजा बड़ा गवरा कर विवा किया लेकिन जब विदागी का समय आया तो राजा ने कहा मैं कैसे राजकुमार तुम्हें विदा करूँ क्योंकि युदाजित की सेना तुम्हें रस्ते में जिन्दा सुधर्शन ने कहा राजन रहने दीजिए मेरी माँ मेरे सिर पर है तो राजाने का सिर पर है तो राजा कासी नरे सिर अपनी सेना लेकर गाओं के बार छोड़ने के लिए आये पर उसकी विजाल सेना देख करके तो राजा जी तो तर ग Abda पाएंगे दुरगा जी का पहला मन्दर ब्रम्हण में कहां मना बिस्तो में दुर्गामा का पहला मंदिर कामना यही है देविभागवाद सुदर्शन गया मेदान में चारो तरब मार लो छीन लो सुदर्शन बिलकुल नहीं घबर आया का राजा ना आगे बढ़िये मुझे पता है मेरे सिर्वर मेरी मातारा नहीं कड़ी है जीने तुभानों से जूजने की आदत है न उसे समुत्र भी रस्ता देते और जिसे जूजने की आदत नहीं हो क्या करेगा जूजना पढ़ता है बड़े से बड़ा याद रखेज दिल में सहस हो और सिर पर शाहब हो ठिर दुनिया में कई ढ़ने के दरकारने का अब आगे चला तो राजा की से ना तो दोडी देल में खतम हो गई अब सत्रोजितने और युदाजितने सुदर्शन को चारो तरफ से घेर लिया ताब सुदर्शन ने मां को पुकारा अबे मां मां को दो मांसा क्लिम कलिम कलिम कलिका डेवी मां राजा भूला रे क्यों सिंसार पूला कून सुन döई आला तुमवारी यांपर तुम भी मरोगे मैं भी मरोगा उसने का महाराज निश्चित रहिये जनसार बदल सकता है लेकिन माँ का सवभाव नहीं होती विश्वास दिर्ड होता है और उसी समय सुदर्शन आगे बढ़ा और उनकी सेन आगे बढ़ी और उसी समय बयानक सब्द उठा बयानक सब्द हुआ और उसी समय में उपतर दिवा से और मागा इतना भेहनकर अउतार हुआ कि तलवार लेकर के उसने लाखों लाखों सेनिकों को काटना अरब खर दिया सिंग ने लाखों को पसाड मारा आगे आगे किसे ना ठिक नहीं पाई तुरगा भवामी आई रे मा आज हाथ फोलिए हाथ फोलिए तुरगा भवामी आई रे मा तुरगा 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 तुर्दा भालानी आई रहे जैमा अंसर आहे बोलो जैमा दाजी भिल कर बोलो जैमा दाजी भिल कर बोलो जैमा दाजी भिल कर बोलो जैमा दाजी तुर्दा भालानी आई रहे जैमा दुर्दा भालानी आई रहे जैमा दुर्दा ये जैमा अंबे जैमा अंबे तूने महिसा शुर को मारा, मजो के कब को तूने संधारा तेरी नाशानी है, दुनिया ने मानी है, तेरी नाशानी है, दुनिया ने मानी है, दूप अनुख लाई रहे माघर गा, तेरी नाशानी है, माघर गा, तेरी नाशानी है, दूप लाई रहे बेलो, मैंनें शुड़िया, आवाज नाई, प्रेम से बेलो, घरिस बेलो, आगे बेलो, बीचे बेलो, सभ मिन बेलो, तरगा भावान आई रे, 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 रूपे आनो खाला आई रे, मा देरगा, रे, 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 जग्दम मेमात्य की जगावानी की जह माता की जह बाता की बेना बोलो जग्दम मेमात्य की शारे लोलेड़ फट्री से लो तुर्गा भरबनी आरी मुश्रा फुर्वा जगदंबे माती की यहल biblical अवतार ब्रह्मांड में सागार रूप में मात दुर्गा का सी में हुआ इसलिए पहला मंदिर ब्रह्मांड में दुर्गा मंदिर कासी में है और जहां पर माने दुष्टों को मारा उसका नाम दुरगा कुंड है अब यह मारे प्रधान मंतरी भी वाँ गये थे छेएक मेने पहले वो मंदिर दुरगा मंदिर के नाम से जाना जाता है और वहीं यह कुंड है हमारा अंध विद्या ले अनुमान परशाजी वोदा उसके ठीक सामने माना समंदिर के पास पहला मंदिर ब्रमान में बना मा दुरगा का और माने प्रगड होकर के सारे दुष्टों को मार दिया और सुदर्सन को माने का वा बेटा तेरे विश्वास को जय हो और माने सुयम अपनी चुनडी और ससीकला को उड़ाई का जावेटी जो आज के बाद मेराए वस्त्र धारन करेगा इसलिए हमारे हम विबा हो, कन्यादान हो, चोत का मुरत हो, कोई उत्यापर हो बिना चुनडी ओड़ करके बिना किया नहीं जाता अपने आज के फैसन में आप जो खरो, ना चाव खरो लेकि बिना चुनडी के ऐसावे, नहीं हो सकता इस देश के अंदर क्योंकि चुनडी नहीं है, मानी अपना सुयम बस्त्र पेड़ा करके और ससीकला को आसिरवाद दिया, जा पहला मंदिर मेरा कासी में होगा और मैं सदा तेरी पुजा स्विकार करूँगी, सुदर्सन को कहा बेजाई भावा, जा अयुध्या का राजा बन अयुध्या का राजा बन, सुदर्सन ने का मा कासी में रहोगी पर मैं तो युद्या का राजा हूँ काजा दूसरा मेरा मंदिर युद्या में बनेगा जो आज दी तेरे बंस में बगवान एराम पेडा होंगे जा आश्रबाती है मारे और माने चुनुडी उढ़ाई तब से लेकर आज तक मा दुर्गा के मंदिरों में चुनुडी उढ़ाई जाती है पहराई जाती है ये लाल चुनुडी का अर्थ नहीं है अर्थ है मा के स्री चुनुड़ों में पहुंचने का बुले जगदंबे माते की जैहू दुर्गा बावानी की जैहू आईए बोले जगदंबे माते की, जय जय जगदंबे, आईए, मा को चुरूरी उढ़ाएंगे, आप सब बेटे रहिए, आप हडवर बहुत करते हैं तिम, दो-चार मिंट के लिए गडवर कर देते हैं, ऐसे शुरूदाम को चाहिए भी नहीं, जो मा की आरती छुड़ के जाते हैं, हमको कोई आप सकता नहीं है, शानते से बेटिए, कितने बड़िया कता हो रही है, और देवि भागवत कहने वाले, कितने लोग हैं हमारे देश में, आप से अनुरूद है, अपने घर-घर, गीता परेश से देवि भागवत खरी दिये, अपने पंडितों को, अपने घरों म प्रचार कीजिए मा का की घर घर में मा दुरका की जोत जले है कुल जगत अमबे मात की जुल दावावानी की जय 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 अमबे जैर लिया या थारी चोनरी कर लियो मासी का आपके बेटियों बस भाज ज़ा रहें आपके बुख्यों की दोड़ी सला लाव रहें इम साचा साचा ही रा इम साचा साचा ही रा और मोत्या की भर्मा ल्याया थारी चोनरी कर लियो मासी का ल्याया थारी चोनरी कर लियो मासी का इंब साचा साचा ही रा, और मोग प्यारी बर्मा न्यारा तारे चुन ले कर ले मासिका न्यारा तारे चुन ले कर ले मासिका अधुनाईए जोनार बात्य बजाएए हर चुनडी को रंग लाल चटक है चुनडी को राल चटक है तारा भी चिप खाया मा बड़िया पोप मनायो जा मैं गोटो भी लगवायो मा बड़िया पुन खायो जा में गोलो भी लगवायो मा तो पोड किखायो मैया तो पोड किखायो मैया तारो मानों गाउटका लाया तारी चुनडी कईयो हांचिया इन साचा साचा मोगी लाया तारी चुनडी करियो मासिका पुलडिका दर्सन कीजिये को आरहां जोडिये आपकी बहों की डेज्यों की हमारे भारत की देशां की रहा दे रहा दे ऐसे मत अड़ाईए ते फुर्सिमार आए बिशुन हाट अग्या बजसे लिए फिछे कर झाले कैना एंगा मुपसे धनल कर गाया कर दे शिवा मैं लग जावा माँ वसु दिनी से किर्पा कर दे शिवा मैं लग जावा माँ आरि महाने तो ही लायक बना दे चुनडी रोज बुढा मामा अर्वा ने तो ही लायक बना दे चुनडी रोज ठढावा माँ मरता वरिया पे बरसे अर्व सावरिया पे बरसे अर्वगता पे तो बरसे अर्वगता पे तो बरसे मित किरपा की बरसा पुल्गया थाए चुनड़ करल वमाते लिगार पुल्गया थाए चुनड़ करल वमाते लिगार इम साचा साचा ही रा, पर मोट्यारी धर्मार याया तारी तूनरे तर्णुमा सेखा याया तारी तूनरे तर्णुमा सेखा होगी मारे आड़ ओडेशत थारी जुनड लेयाए ओडो ओडो मारी माताराणी आज बगत कारी जो नड़ जाया है जो नड़ जाया है पिरा हाथ उड़ाइए हाथ उड़ाइए पर्टेश पर घरिया वो भी हाथ उड़ागे मा को प्रणाम करे इस चूल नड़ को ओति पो मईया सुरत से मंगवायो पिछू नड़ नो तो तो मईया सुरत से मंगवायो भगता के घर बड़ी चाव से साचो माल लगायो भगता के घर बड़ी रे चाव से साचो माल लगायो प्यारों लागे चटके रंग लाल भगत थारी चूनड नड़ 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 तोड़ो मुड़ो आरी माता नड़ नड़ भगत थारी चूनड नड़ नड़ सुन चामी को तार घड़ा करे लुन्पी भी जड़वाई आंसों नड़ चामी को तार खड़ा करे लुन्पी भी लगवाई साच मो त्यारी लरियाने में चारों और लगाई बीच तारा भी सभी वाराज बगत थारी चूनड नाड़ लुन्पी लुन्पी वाराज बगत थारी चूनड नाड़ ओडो ओडो मारी माताराणी आज भगते फारी छो नड़े लिया आया पोड़ी चुमरी पैथी महिया इतनी प्यारी लाग है ओर इक नड़ पैथी महिया इतनी प्यारी लाग है दिन लोप में महिया थारी दिन लोप में महिया थारी सकती का जंगा आबादे है दिन लोप में महिया थारी शक्ती का जंगा आबादे दिवा पूल पर साएं भगत धारी शक्ती का जाया जो लेया यहां बेखें वहीं से मांकी में देर उतारी हाग दाइए हाग दाइए मारी मैया के भगतों देखो इजिर नहीं लगे जावे मारी मैया के भगतों देखो इजिर नहीं लगे जावे लून राई उतारा भारा जद ही वड़ो सुख पावे लून राई उतारा भारा जद ही वड़ो सुख पावे जावे रामो को अगलिया जावे रामो को अगलिया भगतों दाडी जोड़ो इजिर नहीं लगे आगपतारी चो लड़ याये ओड़ो ओड़ो मारी मातारानिया आगपतारी चो लड़ याये आगपतारी चो लड़ याये आगपतारी चो लड़ याये आई आरती का दर्शन करें आगपतारी चो लड़ या सली आगपतारी चो लड़ याये आगपतारी चो लड़ याये करणा वार साने आदी, सब को हर साने आदी, मैया बावादी सुन आदी की, उमया हम सब करें तेरी आदी की, नहीं माल तो जन और दो लग नादाए आसो नादी, हम तो माली मां के मन में एक जोड़ा साथो आदी, करणा वार साने आदी, यद्दा को खाने आदी, सब के सब करें तेरी आदी, नहीं माल तो जन और दो जन और दो जन और दो लग नादी, इस पर मैया के पातरे में तेरा ज्यान लगाए सब के, बिगुणी गानाने वाली, लाज बाचाने वाली, नहीं आदा मरें ते ओ, आरे थे ओ, मैया, हम सब करें तेरी आरे थे, चोटा सा परिलार हमारा इसे बनाए रखना, इस भगिया में सजा पिन के, फुल के लाए रखना सब के, तेरपा बरसाने वाली, आहन दो लाने वाली, माने तो भग्यो कोपा राख ते ओ, मैया, हम सब करें तेरी आरे थे, जब जब पर्त पड़ी भगतन पर सब का मैया आए, ओकर सिंग सबारी मैया, तुनार को दिखाए, वाल को मेरे लोटे परने वाली, शरन मेरखने वाली, तो ही है जग ओ धारे न, ओ मैया, हम सब धारे तेरी सब कारी तो अम्ने तो भग्यो कोपा राख तेरी थे, जब जब पर्त पर बाली, तेरा जी गुन जाए, भारी की हो आया, तब सब हो तारे तेरी तो अम्ने तो भग्यो को दिखाए, हाँ, जब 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 अब बाली, तो ही है।